My self Mrs Leena Gupta, मैं यहाँ रांची में बरियातू में रहती हूँ और मेरा बेटा यहाँ पे FIITJEE सेंटर हरिओम टावर में जो है उसमें टू इयर्स प्रोग्राम में था। वो 2011 में यहाँ आया। हमारे यहाँ रांची शहर में जब ये FIITJEE आया तब से ही मैं बहुत खुश हुई थी, क्योंकि मेरी एक बड़ी बेटी गरिमा वो भी यहाँ से पढ़ी है। वो 2006 की स्टूडेंट है और अभी वो बीटेक करने के बाद आईबीएम में इंजीनियर है। और मेरा ये बेटा भी यहाँ से बहुत अच्छी रिजल्ट किया है और मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। और यहाँ FIITJEE का माहौल बहुत अच्छा है। मैं बार बार यहाँ आती रही हूँ और जब मेरी बिटिया थी तभी से मैं आती रही हूँ। यहाँ के माहौल में बच्चे अच्छे से पढ़ सकते हैं, ये मैं बिल्कुल कह सकती हूँ। यहाँ फैकल्टी भी बहुत अच्छे हैं, मैं उनसे मिलती रही हूँ और मैंने पाया है कि हाँ, इन लोग के कारण ही ये इंस्टीट्यूट इतना अच्छा चल रहा है। ऐसी कोई भी खराबी मुझे यहाँ नहीं दिखती जिसको मैं कुछ बता सकूँ, और बच्चे इतना अच्छा रिजल्ट कर पा रहे हैं उसके पीछे यहाँ के फैकल्टीज़ का बहुत बड़ा हाथ है। FIITJEE के फेज टेस्ट का स्टैंडर्ड काफ़ी हाई है, उससे बच्चे अपने आप को अच्छी तरह से एनालाइज कर पाते हैं और फिर आगे और अच्छा कर पाते हैं। इसके अलावा ए I T S के जो भी एग्ज़ाम्स होते हैं उसमें भी बहुत मैंने देखा कि मेरा बच्चा काफ़ी स्ट्रेस में रहता था कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स में, मगर और ये अक्सर ए I T S के एग्ज़ाम्स को बीच में छोड़ देते थे, लेकिन लास्ट में मैंने इसके मेंस के बाद मैंने देखा कि अगर ए I T S के सारे सीरीज़ को ज्वाइन करता है तो उससे बहुत अच्छा होगा, और वास्तव में ऐसा हुआ। इसने बाद बाद तक जितने भी ए I T S के एग्ज़ाम्स थे उसमें सभी में ये अपीयर हुए और उसका रिज़ल्ट ये हुआ कि ये स्ट्रेस फ्री महसूस किए। बाद के इनके जो एडवांस वाले एग्ज़ाम्स में जो इन्होंने रिज़ल्ट इतना अच्छा किया उसके पीछे इसका बहुत बड़ा हाथ है। रांची जैसे छोटे से शहर में जब से ये FIITJEE जैसे इंस्टीट्यूट आया तो मैं बहुत ज़्यादा खुश हुई, क्योंकि बच्चे इधर उधर भटकते थे, कहीं फिजिक्स के क्लासेस के लिए, कहीं केमिस्ट्री। यहाँ एक अंडर वन रूफ ये तीनों सब्जेक्ट्स की तैयारी इतनी अच्छी से हो जा रही है, उससे बच्चे काफ़ी रिलैक्स रहते हैं और पेरेंट्स भी, हम पेरेंट्स भी बहुत रिलैक्स होते हैं और अच्छे से देखभाल कर पाते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा टाइम मिलते हैं उन्हें, घर पे भी वो ज़्यादा टाइम दे पाते हैं और सेल्फ स्टडी में भी टाइम दे पाते हैं। इसलिए ये बहुत ही अच्छा है और मैं बहुत ही खुश हूँ कि हमारे शहर में भी इतना अच्छा इंस्टीट्यूट काम कर रहा है और इतने अच्छे रिजल्ट आ रहे हैं। आ, मैं FIITJEE का लाख लाख धन्यवाद करना चाहती हूँ, क्योंकि अगर ये FIITJEE ना होता तो शायद मेरे बेटे का इतना अच्छा रिजल्ट नहीं हो पाता। इसमें इसका बहुत बड़ा योगदान है।